रिसर्च टूल्स के अंदर एक और क्लासिफिकेशन जिसका हमने पहले जिक्र किया वो है Psychomotor Tests. ये ब्लूम की टेक्सोनोमी की तीसरी डोमेन है। अमूमन साइकोमोटर डेवलपमेंट जो है ये अर्ली एज में फास्टर है और वहाँ पे हम इसकी ज़्यादा रिसर्च करते हैं। एजुकेशनल रिसर्च में क्योंकि बहरहाल हम साइकोमोटर डेवलपमेंट्स के साथ एसोसिएटेड हैं और इनकी अहमियत अपनी जगह वाज़ेह है, सो लिहाजा हमें ऐसे तमाम टेस्ट जो कि साइकोमोटर डेवलपमेंट से मुतल्लिक हैं, इसमें किस तरह की चीज़ें आती हैं जी। साइकोमोटर डेवलपमेंट में किसी भी इंडिविजुअल की फ़िज़िकल और मोटर स्किल्स की मेजरमेंट है। मुख्तलिफ़ अज़ा जिस्म के एक दूसरे के साथ किस कोऑर्डिनेशन में काम करते हैं। अगर मैं रिसर्च इन मौज़ूआत पे कर रहा हूँ, मिसाल के तौर पे मैं मेरे हाथों की मूवमेंट कैसे एक दूसरे से सिंक्ड है, आइज़ की मूवमेंट हाथों की मूवमेंट के साथ कैसे कोऑर्डिनेट करती है, और इस तरह की बेशुमार एग्जांपल्स हैं जी। सो मेरी फ़िज़िकल और मोटर स्किल्स, उनकी आपस में कोऑर्डिनेशन, रिएक्शन टाइम्स, ये चंद एक चीज़ें हैं जो इसकी डोमेन में फॉल करती हैं। इसके अलावा ब्रॉडली स्पीकिंग आप सब वो तमाम बातें जिनको मैं मेज़र करना चाहूँ और उनका ताल्लुक मेरी फ़िज़िकल और मोटर स्किल्स के साथ होगा तो वो तमाम साइकोमोटर कहलाती हैं। इसके ज़रिए से हम लोगों की मुख्तलिफ़ टास्क को परफॉर्म करने की एबिलिटी और उसकी एफिशिएंसी में फ़िज़िकल और मोटर कोऑर्डिनेशन जो है इसका रोल, इसको देखना हो तो हम कहते हैं कि ये Psychomotor Tests इसके के ज़रिए से देखा जा सकता है। उनकी चंद एक मिसालें अगर हम लेना चाहें तो मसलन हैंड आई कोऑर्डिनेशन है, ठीक है। इसी तरह आपकी थिंकिंग और फिंगर्स की मूवमेंट की कोऑर्डिनेशन है when you are trying to write something, ये वाली मूवमेंट है। ये ज़्यादातर उन तरह की स्टडीज़ में इस्तेमाल होते हैं जहाँ पे प्रैक्टिकल नौइयत के काम ज़्यादा किए जाते हैं। आपने जैसे हैंड आई कोऑर्डिनेशन हो गया, आप गेम्स पे कोई रिसर्च करना चाहते हैं तो ये देखना कि आपकी बॉडीली मूवमेंट्स का आपके फिज़िकल कोऑर्डिनेशंस के साथ क्या ताल्लुक़ बनता है। मसलन आप फ़ुटबॉल खेलना चाहते हैं और आप देखना चाहते हैं कि किसी शख्स के बॉडीली मूवमेंट्स और उसके एक्शंस जो हैं बॉल को पास ऑन करने के फ़ुटबॉल में, के खेलने की सलाहियत में फ़ुटबॉल खेलने के वक्त बॉडीली मूवमेंट और पास का एक्यूरेट जगह पे पहुंचाना बॉल का, इन दोनों के दरमियान कितनी कोऑर्डिनेशन है। तो ये साइकोमोटर डोमेन में फॉल करते हैं। इसी तरह आप देखिए रिएक्शन टाइम टेस्ट है। आप अमूमन ये देखना चाहेंगे कि कि किसी स्टडी में अगर कि कितनी क्विकली कोई इंडिविजुअल किसी सिचुएशन को रिस्पॉन्ड कर पाता है, आपका जहन उसको कब रिसीव करता है और उसको रिसीव करने के बाद उसको एक्शन में कन्वर्ट होने में कितना टाइम लग रहा है। स्टिमुलस रिस्पॉन्स की स्टडीज़ जितनी भी हैं आपकी वो इसी में फॉल कर सकती हैं। इसी तरह से ट्रायल मेकिंग टेस्ट हैं। किसी चीज़ में परफेक्शन लेने के लिए आप हैंड फ़र्ज़ कर लीजिए माइंड और हैंड की कोऑर्डिनेशन है, तो आप कि, किस तरह की प्रैक्टिस के साथ इसको बेहतर कर सकते हैं, इसके भी टेस्ट मौजूद हैं। हैंड राइटिंग टेस्ट अमूमन हम ये जो हमारे एजुकेशन के लोग लैंग्वेज की डेवलपमेंट के साथ मुंसलिक काम कर रहे होते हैं या हैंड राइटिंग वगैरह इम्प्रूव करने के टीचर्स होते हैं, उनको अपनी क्लासेस में इस तरह की रिसर्च करनी पड़ती है। और ये सिर्फ चंद एक मिसालें आपके सामने हैं Psychomotor Tests की। Psychomotor Tests जो है इनका स्कोप और इनकी रेंज बहुत ज़्यादा है। क्यों कि आपकी कोऑर्डिनेशन ऑफ थिंकिंग और कोऑर्डिनेशन ऑफ बॉडीली पार्ट्स की मूवमेंट, ये इसके बहुत ब्रॉडर ब्रॉडर एरियाज़ हैं इसके। तो उन तमाम एरियाज़ के लिए मुख्तलिफ़ तरह की इन्वेंट्रीज़ या मुख्तलिफ़ तरह के टेस्ट बने हुए हैं। आप इन बने हुए टेस्टों में से चूज़ कर सकते हैं अपनी रिसर्च के लिए, या अगर आप समझते हैं कि ऐसा नहीं तो आप उसके लिए ख़ुद से भी बना सकते हैं। इस पर्टिकुलर एरिया में वो जो असेसमेंट है या टेस्ट हैं, ये स्पेशल जो चिल्ड्रन हैं हमारे, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है। उनकी बहुत सारी रिसर्च स्टडीज़ ऐसी हैं जो इन इन इस तरह के टेस्टों से अफादा कर सकते हैं। सो बजाय इसके कि आप, क्योंकि इन टेस्ट की डेवलपमेंट खासा टाइम कंज्यूमिंग और मेहनत वाला काम है, तो अगर आप अपनी रिसर्च में इन बने बनाए पहले से मौजूद टूल्स को जो आपके रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स के साथ फिट आते हों, अगर आप उनका इस्तेमाल कर लें तो ये आपके बहुत सारे रिसोर्सेज बचा सकता है।